हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel jigyasaaa tips and tricks में। तो आज हम बात करेंगे कि हम बॉयलर की Fuel Consumption पर आवर कैसे निकाल सकते हैं। अगर आप भी फ्रेंड्स अगर बॉयलर का सर्टिफिकेशन का एग्जाम देने की सोच रहे हैं या बॉयलर अटेंडेंट है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आशा करता हूं कि आप वीडियो को एंड तक जरूर देखोगे। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। पहले हम आते हैं कि हमारा जो फ्यूल का टाइप है वो है कोल और हमारे बॉयलर की कैपेसिटी है 20 टन और स्टीम जो हमारी कंजम्पशन हुई है वो हुई है हमारी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड के जी और फ्यूल कोल की जो कंजम्पशन हुई है वो हुई है फिफ्टी थाउजेंड के जी और फ्यूल का जो कोल का जो रेट है वो है 5.5। ये अभी आपको इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, ये मैं आगे वीडियो में बताऊंगा कि मैंने यहाँ पे क्यों ये मेंशन किया 5.5 रेट, जो भी हमारा कोल का रेट आ रहा है। बॉयलर का रनिंग आवर जो है वो आएगा हमारा 20 आवर्स। तो फ्रेंड्स आपके पास भी जो फोटोलाइजर रहता है जिसपे हम स्टीम की कंजम्पशन वगैरह नोट करते हैं, वहां से आपको ये डाटा पहले कलेक्ट कर लेना है और आप लेते भी होंगे। तो आगे हम बात करते हैं कि हम आगे Fuel Consumption की रेशियो कैसे निकाल सकते हैं। तो उसका जो फार्मूला आता है वो आता है total fuel consumption divide by total boiler running hours. तो आपके पास जो स्टीम की कंजम्पशन थी वो थी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और जो कोल की कंजम्पशन थी, जो भी आपका फ्यूल है, जो भी आप बॉयलर पे फ्यूल यूज कर रहे हो, आपको उसकी कंजम्पशन ले लेनी है। ये हम जो है मेरे पास कोल वाला बॉयलर है इसलिए मैंने कोल की कंजम्पशन आपके लिए एग्जाम्पल के लिए ली हुई है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा बॉयलर का रनिंग आवर्स आया वो बीस हजार बीस आवर्स आया। अब वो जो हमारा फार्मूला है वो है total fuel consumption divide by total boiler running hour. तो हम जो हमारा फ्यूल का कंजम्पशन आया, मान लो फिफ्टी थाउजेंड केजी को हम डिवाइड करेंगे ट्वेंटी, ट्वेंटी हमारा रनिंग आवर, मतलब कि पूरे दिन में हमारा जो बॉयलर है वो कितने घंटे चला, तो उसको बोले बॉयलर टोटल रनिंग आवर। उसको जब हम डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा two five double zero KG fuel consumption पर केजी। तो इसको हिंदी में थोड़ा समझ लेते हैं कि जो भी हमारा बॉयलर है पूरे पिछले दिन या जब भी ये जो भी डाटा आपने इकट्ठा किया है उस दिन का जो भी Fuel Consumption है हमारा एक आवर्स में जो हमारा बॉयलर है वो 2500 केजी Fuel Consumption कर रहा है। फ्रेंड्स हम थोड़ा सा हम Boiler Steam Fuel Ratio के बारे में भी जान लेते हैं, क्योंकि ये भी काफी इंपॉर्टेंट पैरामीटर रहता है बॉयलर के लिए। अगर आप कहीं पे बॉयलर का इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हो या सर्टिफिकेशन के लिए अप्लाई कर रहे हो तो वहां पे ये जरूर पूछा जाता है कि फ्यूल रेशियो हम बॉयलर की कैसे निकाल सकते हैं और इसका मीन क्या होता है। तो थोड़ा सा इसको भी हम आगे क्लियर कर लेते हैं। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो पहले बना चुका हूं, अगर आपको पूरी क्लैरिटी चाहिए, डिटेल में चाहिए तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हो। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जरूर दे दूंगा। तो थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लेते हैं।
तो इसको जो रेशो निकालने के लिए जो फार्मूला रहता है वो होता है total steam consumption divide by total fuel consumption. तो हमारे पास जो स्टीम की कंजम्पशन आई थी, जैसे आपने आपने पहले स्लाइड में देखा भी था, वहां पे मैंने लिखा हुआ था, तो मैं यहाँ पे भी थोड़ा सा मेंशन कर दिया हुआ है। तो हमारे पास जो एक पिछले दिन का जो भी डाटा आपने स्टीम पोर्टलाइजर से लिया होगा वो मान लो कि वन फिफ्टी थाउजेंड के जी हमारे पास स्टीम कंजम्पशन हुई, और जो टोटल Fuel Consumption हुई पूरे दिन में, या आप दो घंटे का या तीन घंटे का जो भी लेना चाहते हो, वो आपको यहाँ पे Fuel Consumption मेंशन करनी पड़ेगी। तो जो हमारे पास Fuel Consumption आई वो आई फिफ्टी थाउजेंड के जी, हम इसको डिवाइड करेंगे। उसके बाद जो हमारे पास आया वो आया थ्री के जी। अब इसको समझ लेते हैं कि थ्री के जी का मतलब क्या है। It mean one K G coal required to three K G steam generation. तो स्टीम की जो रेशियो आई जो आई वो आई वन पॉइंट थ्री। अब इसको थोड़ा सा हिंदी में डिटेल में समझ सकते हैं कि ये क्या बोल रहा है। इट मीन्स एक किलो कोल, मतलब अगर आपको थ्री के जी स्टीम बनानी है तो आपको एक के जी कोल लगेगा। तो जो ये एग्जाम्पल के तौर पे जो डाटा उसके हिसाब से अगर आपका बॉयलर, आपने अपनी रेशो बॉयलर की निकालनी तो आपको पहले स्टीम कंजम्पशन लेना पड़ेगा, फिर Fuel Consumption जो भी आपका आ रहा होगा उसको डिवाइड कर दोगे, जो भी आपकी वैल्यू आएगी वो आएगी रेशो आपकी। मतलब आपकी वैल्यू, आप मान लो कि आपकी स्टीम लगती है फिफ्टी थाउजेंड या आपकी कंजम्पशन होती है ट्वेंटी के जी। थोड़ा सा एग्जांपल लेके इसको समझ लेते हैं। मान लो कि जो हमारा फ्यूल स्टीम की जो हमारी कंजम्पशन हुई है वो हुई है हमारी फिफ्टी थाउजेंड के जी, और जो हमारी फ्यूल की कंजम्पशन हुई है, Fuel Consumption हुई है हमारी हुई है टू थाउजेंड के जी, और अब हम निकालनी है रेशो। तो फार्मूला हमारे लिए सेम ही है। हम क्या करेंगे, फिफ्टी थाउजेंड को हम डिवाइड कर देंगे जो भी हमारी Fuel Consumption आई दो हजार के जी, और जो हमारी रेशो निकल के आएगी वो आएगी ट्वेंटी फाइव के जी, मतलब वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव। इसका मीन क्या हुआ कि हमारा एक के जी फ्यूल से हम पच्चीस के जी स्टीम को जनरेट कर सकते हैं। अगर हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि ट्वेंटी फाइव के जी स्टीम बनाने के लिए हमें एक के जी फ्यूल की जरूरत है। तो इसके बोलते हैं फ्रेंड्स Steam Fuel Ratio. आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो मेरे को प्लीज कमेंट करके जरूर बता दें, और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।
और नोटिफिकेशन भी जरूर ऑन करना, जिससे आपको नई नई वीडियो ऐसे आती रहेंगी। तो मैंने काफ़ी वीडियो बॉयलर के ऊपर बनाई हुई, जैसे बॉयलर्स क्या रहते हैं, बॉयलर की सेफ्टियां क्या होती हैं, बॉयलर का ऑपरेशंस क्या है, Boiler Steam Consumption कैसे निकाल सकते हैं, टाइप्स ऑफ स्टीम्स क्या है, कितने प्रकार की स्टीम्स होती हैं, super heater steam, saturated steam में क्या डिफरेंस है, बॉयलर की माउंटिंग क्या होती है, एसेसरीज क्या होती है। तो काफ़ी वीडियो है आपको दोस्तों, वहां पे जाके आप जरूर देखें।